नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले जो भी बीए के छात्र हैं, जिनका सब्जेक्ट political science यानी राजनीति शास्त्र है और उनके पेपर जो है यानी उनका एग्जाम 2022 में होने वाला आने वाले दिनों में, तो उनके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं political science के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर के बारे में, जो कि टॉप लेवल के हैं, आपके आने वाले एग्जाम के लिए पूरी तरह हेल्पफुल है। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, आपको इस वीडियो से काफ़ी हेल्प मिलेगी, क्योंकि क्वेश्चन और आंसर दोनों बताने वाला हूं। तो चलिए बिना देर के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। नए सेमेस्टर आप सभी को मालूम है कि नई शिक्षा नीति पे आधारित सारे क्वेश्चन हैं और सेमेस्टर प्रणाली पे भी हैं। तो B A first year, second year, third year तीनों ईयर के छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है जिनका सब्जेक्ट political science है, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि पैटर्न आप लोगों को मालूम है कि सब्जेक्टिव हो गया है। तो लगभग लगभग यूनिवर्सिटियों में यानी कि B A first year, second year, third year तीनों में सिमिलैरिटी देखने को आप लोगों को मिलेगी, क्योंकि क्वेश्चन कुछ ना कुछ आपको सेम देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन को ध्यान से समझेंगे, जो भी बीए के छात्र हैं फ़र्स्ट ईयर के या फिर फर्स्ट सेमेस्टर के, ठीक है। पहला प्रश्न है जो कि टॉप लेवल का है, लिखा है कि संविधान की प्रस्तावना में क्या कहा गया है, ठीक है। संविधान की प्रस्तावना में क्या कहा गया है उसके बारे में आप लोगों को लिखना है, यानी कि जो संविधान की प्रस्तावना है उसमें किसके बारे में विवरण हुआ या किसके बारे में कहा गया, क्या कहा गया। तो आंसर में पढ़ना है, आंसर आप लोगों को मैं बता रहा हूँ, इसको समझाने का भी प्रयास करेंगे, I hope आपको समझ में आ जाए अच्छी तरह से। लिखा है कि भारतीय संविधान की एक प्रस्तावना है, ठीक है, भारतीय संविधान की एक प्रस्तावना है जिसमें कहा गया है कि भारत एक लोकतंत्र, ठीक है, गणतंत्र, संप्रभु, समाजवादी एवं धर्मनिरपेक्ष राज्य है। समाजवादी एवं धर्मनिरपेक्षता, ठीक है, को 1976 में बयालीसवें संवैधानिक संशोधन के द्वारा जोड़ा गया है। अर्थात भारत में जनता द्वारा चुनी गई सरकार होगी, राष्ट्रपति एक निश्चित अवधि के लिए होगा, आंतरिक एवं बाह्य मामलों में भारत स्वतंत्र होगा, सभी के साथ समान व्यवहार एवं धार्मिक स्वतंत्रता होगी। यानी कि जो संविधान की प्रस्तावना उसमें यही कहा गया है कि भारतीय संविधान की एक प्रस्तावना जिसमें कहा गया है कि जो भारत है वो लोकतंत्र और गणतंत्र, ठीक है, संप्रभु, समाजवादी एवं धर्मनिरपेक्ष, ठीक है, राज्य है, या आप कह सकते हैं कि एक देश है, ठीक है। तो उसमें सभी जो लोग रहते हैं वो सभी स्वतंत्र है, वो अपने अनुसार कहीं जा सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, मतलब लीगल इनलीगल काम नहीं, ठीक है, कुछ भी कर सकते हैं, कहीं भी जा सकते हैं, उनका पूरा अधिकार है। और वो और इस भारत जो भी है, ठीक है, प्रस्तावना में इसमें एक संवैधानिक संशोधन में जोड़ा गया है जिसको बताया जा रहा है कि भारत में जनता के द्वारा चुनी गई सरकार होगी, यानी कि जो जनता चुनेगी सरकार उसे ही सरकार बनाया जाएगा, और जो राष्ट्रपति होगा वो एक निश्चित अवधि के लिए यानी कि एक निश्चित टाइम के लिए चुना जाएगा। तो ये है संविधान की प्रस्तावना में, ठीक है, तो उसका मतलब यही हुआ। ओके, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि प्रधानमंत्री के लिखा है कि प्रधानमंत्री के शक्तिशाली होने के कारण बताइए। तो मेन मेन पॉइंट में आप लोगों को आंसर मिलेगा इसका, तो ध्यान रखिएगा। हालांकि जो अभी मैं क्वेश्चन और आंसर बता रहा हूँ इसको आप लोग दो से तीन बार अच्छे से समझ लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, तो गारंटी के साथ कह सकता हूँ आपके पूरे दिमाग में फिट हो जाएगा और आपको एग्जाम में बिना आपको जैसे कि आप दो क्वेश्चन देखेंगे आपको ध्यान आ जाएगा कि हाँ ये क्वेश्चन सर ने बताया था और ये एग्जाम में भी आ गया है। तो दो तीन बार ज़रूर ध्यान कर लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, तभी आएगा। मैं एक दो बार पढ़ने से या समझने से आपको नहीं समझ में आएगा, मैं पहले बोल रहा हूँ, ठीक है। वीडियो को तीन से चार बार जरूर देखिएगा, ठीक है। तो इसमें लिखा है कि प्रधानमंत्री के शक्तिशाली होने के कारण बताइए। पहला जो है वो है प्रधानमंत्री का व्यक्तित्व, दूसरा है लोकसभा में उसके दल की स्थिति, और तीसरा है, ठीक है, तीसरा है दल एवं अपने गठबंधन में उसकी स्थिति, और चार नंबर है तत्कालीन परिस्थितियाँ। तो ये हैं प्रधानमंत्री के शक्तिशाली होने के, ठीक है, प्रमुख कारण। तो आप लोग ये ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन में आप, आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है तो ध्यान रखिएगा। प्रधानमंत्री का व्यक्तित्व, दूसरा है लोकसभा में उसके दल की स्थिति, दल एवं अपने गठबंधन में उसकी स्थिति, तत्कालीन परिस्थितियाँ। तो ये रहे मेन पॉइंट, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, लिखा है कि भारतीय प्रधानमंत्री, ध्यान दीजिएगा, भारतीय प्रधानमंत्री की शक्तियाँ बताई हैं। तो क्या क्या शक्तियाँ हैं प्रधानमंत्री की भारत में जो सिलेक्ट किया जाता है या फिर चुना जाता है। तो आप लोगों के यहाँ पर आंसर मिल जाएगा, प्रधानमंत्री की निम्न शक्तियाँ प्राप्त हैं जो कि निम्नवत हैं। पहली है कि मंत्रिपरिषद का निर्माण करना, दूसरा है मंत्रियों के विभागों का वितरण एवं परिवर्तन करना, तीसरा है मंत्रिपरिषद की बैठक की अध्यक्षता करना, चार नंबर है राष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद के मध्य संपर्क की कड़ी, ठीक है, संपर्क की कड़ी बनाना। नेक्स्ट है, ठीक है, अधिवेशन बुलाने, सत्रावासन, ठीक है, करने की सिफारिश राष्ट्रपति से करना। नेक्स्ट है लोकसभा भंग करने की सिफारिश करना। नेक्स्ट है वैदेशिक संबंधों का संचालन करना, यानी कि आठ नंबर है। नेक्स्ट मंत्रिपरिषद की बैठक बुलाना, ठीक है। तो ये रहे प्रधानमंत्री की शक्तियाँ जो कि निम्नवत थी आपके सामने। तो ये मुख्य शक्तियाँ हैं जो कि प्रधानमंत्री को प्रोवाइड की जाती है या फिर होती हैं, इनके अंदर आप कुछ भी अपनी भाषा समझ लीजिएगा, ठीक है। तो निम्न शक्तियाँ हैं क्योंकि आप लोगों के एग्जाम में ये क्वेश्चन आ सकता है, क्योंकि ये क्वेश्चन पिछले कई सालों में पूछा भी गया है कई बार, ठीक है। तो ये क्वेश्चन का आंसर आप लोग ध्यान से समझ लीजिएगा, पॉइंट वाइज करके आसानी से आप लोगों को समझ में भी आ जाएगा, ओके, ये ध्यान दीजिएगा, ओके। फिलहाल मैं आपको बता दूं कुछ वर्ड हो सकते हैं टाइप करने में मिस हो जाएं या मेरे बोलने में कुछ मिस हो जाए, तो आप लोग उसे समझ लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखा है कि भारत छोड़ो आंदोलन के कारण बताइए। तो भारत छोड़ो आंदोलन के क्या क्या कारण हैं वो आप सभी को इस वीडियो में अभी इसमें आंसर में आपको पता चल जाएगा। तो भारत छोड़ो आंदोलन के निम्न निम्नवत कारण हैं जो आपके सामने निम्नलिखित हैं। पहला है क्रिप्स मिशन की असफलता, दूसरा है जापानी आक्रमण का भय, तीसरा है ब्रिटिश ठीक है, ब्रिटिश राज व्यवस्था में भारतीयों का ठीक है अंधविश्वास, और चार नंबर है ठीक है बर्मा में भारतीयों के प्रति अमानवीय व्यवहार, और अगला है पूर्वी बंगाल में आतंक का साया, और अगला है वास, ठीक है, वस्तुओं और सेवाओं के बढ़ते मूल्य। तो ये भारत छोड़ो आंदोलन के मुख्य कारण। तो आप सभी को ये क्वेश्चन तो ज़रूर से ज़रूर रट लेना है। भारत छोड़ो आंदोलन से संबंधित आपके एग्जाम में क्वेश्चन यानी कि राजनीति शास्त्र का जो पेपर होगा उसमें पूछा ही पूछा जाएगा, गारंटी में सौ में से सौ परसेंट कह सकता हूँ, ठीक है। अगर एक सौ दो या एक सौ तीन होता तो वो मैं भी कह देता, लेकिन ये क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में आएगा ही आएगा। भारत छोड़ो आंदोलन से संबंधित कोई ना कोई क्वेश्चन पूछा जाएगा, चाहे कारण से संबंधित हो या भारत छोड़ो आंदोलन के बारे में लिखिए क्या है, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो रट लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि उदारवादी नेता अंग्रेजों के हितैषी क्यों माने जाते थे? तो इसका मतलब इसके कुछ मेन मेन पॉइंट है जो कि आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि ठीक है, उदारवादी नेता अंग्रेजों के हितैषी क्यों माने जाते थे। आंसर में लिखा उदारवादी को निम्न कारणों के ब्रिटेन का सहयोगी माना गया है, तो ऑप्शन एक मिल जाएगा, यानी कि ए नंबर एक नंबर है, जो कि इसके कारण है, ठीक है, क्यों माने जाते हैं हितैषी, ठीक है, हितैषी क्यों माने जाते हैं। पहला है ब्रिटिश सरकार एवं उसकी न्यायप्रियता में विश्वास। नेक्स्ट है ब्रिटिश शासन के देशों को स्पष्ट करना, ब्रिटेन के साथ भारत का संबंध हितकारी होना। नेक्स्ट है भारतीय राष्ट्रीयता, ठीक है, तो और नेक्स्ट है इसी में कि क्रमिक सुधार में विश्वास। नेक्स्ट है भारतीयों को राजनीतिक शिक्षा। नेक्स्ट है स्वतंत्रता संग्राम का आधार तैयार करना। तो ये जो हैं वो हैं, ठीक है, जो आपको मैं अभी बता रहा हूँ, ये हैं उदारवादी नेता अंग्रेजों के हितैषी क्यों माने जाते थे, यही है मेन मेन इसके पॉइंट। तो ये याद जरूर रखिएगा, हो सकता है एग्जाम में आ जाए, लेकिन कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन याद रखिएगा, हो सकता है आ भी सकता है, ठीक है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि क्या संसद संविधान की उद्देशिका में संशोधन कर सकती है? तो मेन पॉइंट है, ध्यान दीजिएगा, क्या संसद संविधान की उद्देशिका में संशोधन कर सकती है? तो कर सकती है या नहीं कर सकती, इसके बारे में पढ़ते हैं क्या लिखा है। लिखा है कि केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य के मामले में न्यायालय ने यह निर्णय दिया कि संसद द्वारा संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अधीन उद्देशिका में संशोधन किया जा सकता है, लेकिन उद्देशिका का जो भाग संविधान के मूल ढांचे के अधीन आता है उसका संशोधन संसद द्वारा नहीं किया जा सकता है। संसद द्वारा संविधान की उद्देशिका में संशोधन करके कुछ शब्दों को जोड़ा गया है। बयालीसवें संवैधानिक संशोधन के द्वारा संविधान की उद्देशिका में समाजवादी, ठीक है, पंथ निरपेक्ष तथा अखंडता शब्दों को जोड़ा गया है। यह संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में श्रीमती इंदिरा गांधी जी की सरकार द्वारा किया गया था। तो कुल मिला के क्या संसद संविधान के उद्देशिका को संशोधन कर सकता है? संशोधन कर सकता है, लेकिन उसमें कुछ कंडीशन दी गई हैं जो कि आपको इस क्वेश्चन के आंसर में मैंने आपको लोगों को बताया है। देखो यहाँ पर बताया गया कि संशोधन किया जा सकता है, लेकिन उद्देशिका का भाग संविधान के मूल ढांचे के अधीन आता है उसका संशोधन संसद द्वारा नहीं किया जा सकता है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। और संसद द्वारा संविधान के उद्देशिका में संशोधन करके कुछ शब्द को जोड़ा गया है, जो कि बल से संवैधानिक संशोधन के द्वारा संविधान के उद्देशिका में समाजवादी, पंथ निरपेक्ष तथा अंगठा शब्दों को जोड़ा गया है। यह संशोधन इसमें इस, इस तारीख में यानी कि इस सन में और इनके द्वारा किया गया था, ठीक है। चलिए याद रखिएगा, कोई ज़्यादा खास नहीं है क्वेश्चन, आप लोग को आराम से ध्यान में आ जाएगा, एग्जाम में जब भी आएगा तो आप लोग कुछ एक दो बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है, तो आ जाएगा आसानी से समझ में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखा है कि धर्मनिरपेक्ष राज्य किसे कहते हैं? क्या भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है? राज्य का मतलब ये समझिएगा कि देश के बारे में बात हो रही है, आप ये मत समझ लीजिएगा कि यहाँ पर सिर्फ राज्य के बारे में हो रही है, एक राज्य के बारे में, तो उसका मतलब यहाँ पर राज्य रखा गया है, ठीक है, भारत का, तो आप उस तरह मत लीजिएगा, ठीक है, समझने में। लिखा है आंसर में कि आंसर में पढ़ते हैं, लिखा है कि जिस राज्य का अपना कोई धर्म ना हो उसके लिए सभी धर्म समान हो, किसी भी धर्म के साथ कोई भेदभाव ना किया जाए, उसे धर्मनिरपेक्ष राज्य कहते हैं। ध्यान रखिएगा कि जिस राज्य का अपना कोई धर्म ना हो उसके लिए सभी धर्म समान हो, किसी भी धर्म के साथ कोई भेदभाव ना किया जाए, उसे धर्मनिरपेक्ष राज्य कहते हैं। याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लिखा है कि को भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, ठीक है, भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है क्योंकि भारत सरकार का कोई धर्म नहीं है। यहाँ सभी धर्मों का समान आदर किया जाता है और धर्म के आधार पर किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं किया जाता है। भारत में संविधान में, ठीक है, भारत के संविधान में लागू होने के समय, ठीक है, समय से ही धर्मनिरपेक्षता का स्वीकार किया गया है। लेकिन 1976 में, ध्यान दीजिएगा ये टाइप करने में, ठीक है, हो गया, उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवें संशोधन द्वारा पंथ निरपेक्ष शब्द को संविधान की उद्देशिका में शामिल करके धर्मनिरपेक्षता, ठीक है, को पुष्टि कर दी गई। कोई भी भारतीय नागरिक अब अपनी इच्छानुसार किसी भी धर्म को स्वीकार कर सकता है या किसी भी धर्म का परित्याग कर सकता है। किसी विशेष धर्म का पालन करने के आधार पर किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। तो ये रहा कि धर्मनिरपेक्ष राज्य किसे कहते हैं और क्या भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, तो इसके बारे में इसका स्पष्टीकरण जो था उस आंसर से क्लियर होता है। आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि जो राज्य देश है अपना, ठीक है, इसका कोई अपना धर्म नहीं है, ठीक है, कोई देश का कोई धर्म नहीं है, और जब देश के अंतर्गत आते हैं तो लोगों में धर्म बना ही ले गए हैं, तो उसमें सबके एक समान है, ठीक है, उसमें किसी के साथ भेदभाव नहीं किया जाता, धर्म के धर्म के आधार पे सभी को एक जैसे देखा जाता है, एक नज़रिया से, और सभी के साथ एक जैसा भेदभाव किया जाता है, वो चाहे जो भी हो, ठीक है। तो अपने भेद, ठीक है, कोई भी भारत का नागरिक अपनी इच्छा अनुसार कोई भी धर्म स्वीकार भी कर सकता है और कोई भी उसका परित्याग भी कर सकता है। तो ये उसके लिए स्वतंत्र है, कोई भी नागरिक हो भारत का वो इसके लिए स्वतंत्र है, किसी भी धर्म का वो परित्याग या फिर उसको स्वीकार कर सकता है। तो I hope आप लोगों को थोड़ा बना बना के भी एग्जाम में लिख देना है। अगर एक क्वेश्चन आ गया तो आप लोग को ज़्यादा बताने की आवश्यकता नहीं, मुझे आप लोग इतने समझदार हैं कि इसका आंसर आप लोग बहुत ही लॉन्ग में लिख सकते हैं, अगर विस्तृत उत्तरी क्वेश्चन में भी आ जाए क्वेश्चन, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन कौन है। लिखा है कि भारतीय संविधान के एकात्मक लक्षण बताइए। तो भारतीय संविधान के एकात्मक लक्षण जो है वो न्यूनवत हैं। आप लोगों को भारतीय संविधान के निम्न एकात्मक लक्षण दिखलाई देते हैं। तो कि पहला है, मैं आपको बता दूं, लिखा है कि शक्तियों का विभाजन केंद्र के पक्ष में, दूसरा है एक हरी नागरिकता, तीसरा है संसद द्वारा राज्यों की सीमाओं में परिवर्तन, चौथा है संविधान संकट काल में एकात्मक, और पांचवा है राज्यसभा को अनुच्छेद दो सौ उनचास के तहत विशेष अधिकार, और छः नंबर है राज्यपालों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा। तो ये रहे मेन पॉइंट जो कि भारतीय संविधान के एकात्मक के मुख्य लक्षण या, या फिर आप कह सकते हैं एकात्मक लक्षण, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो आज की इस वीडियो में जो मैंने आप लोगों को सारे क्वेश्चन बताए, हालांकि इसमें अभी और भी लक्षण हैं जो कि आप लोग ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट है, लिखा है कि राज्यों की केंद्र पर निर्भरता, नेक्स्ट है संवैधानिक संशोधन में संघ को विशेष अधिकार, नेक्स्ट है अंतर्राज्यीय परिषद, और नेक्स्ट है संघ शासित प्रदेशों पर संघ का पूर्ण नियंत्रण। तो ये रहे मेन मेन पॉइंट जो कि यानी मेन मेन लक्षण जो कि एकात्मक लक्षण है भारतीय संविधान के, ठीक है। तो वो आप लोगों को समझ में आई हो पा गए होंगे। आप दो बार तीन बार वीडियो देखेंगे, समझेंगे तो पूरी तरह आ जाएगा यार। आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, आसानी से समझिएगा, बस आप लोगों को मैं यही कहूँगा। तो आज की इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन थे सारे टॉप लेवल के थे। आप लोग एग्जाम के लिए तैयारी के लिए ये सारे क्वेश्चन पढ़ के जरूर जाइएगा। बाद में आप लोग नोट डाउन करके बाद में पढ़ाई करते रहिएगा। Telegram से जुड़ जाइए, लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में। कौन सी टॉपिक पे या फिर कौन से सब्जेक्ट का मॉडल पेपर चाहिए कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्लास के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।